अचानक अपने दोस्त को देख प्रेम उठ खड़ा हुआ, तुम अचानक कैसे हो? लंबे समय से हमारा संपर्क खत्म हो गया था। अंकल आंटी कैसे हैं और तुम्हारी बहनें? और ना जाने कितने अनगिनत सवाल थे जो प्रेम लगातार करता जा रहा था। विनोद मुस्कुरा रहा था। जब वह चुप हुआ तो विनोद ने हंसते हुए कहा, अरे यार, बैठने के लिए भी नहीं कहेगा। प्रेम होश में आया। वह अपनी कुर्सी से उठा और विनोद को गले लगा लिया। उसके बाद उसे कुर्सी पर बैठाते हुए कहा, तुम्हें देखकर मुझे आज कितनी खुशी हुई तुम सोच भी नहीं सकते। मेरे साथ भी यही है प्रेम, पुरानी यादें ताज़ा हो गई और उसके बाद भी ज़्यादा मुझे खुशी हो रही है तुम्हें इस डॉक्टर के रूप में देखकर। विनोद ने खुश होकर कहा। प्रेम ने फिर पूछा, तुम्हें मेरे बारे में कैसे पता चला? विनोद बोला, कल मेरे ऑफिस में तुम्हारे बारे में चर्चा चल रही थी कि शहर में एक नया बहुत ही अच्छा डॉक्टर आया है। जब मैंने तुम्हारा नाम सुना तो पता नहीं क्यों ऐसा लगा कि कहीं तुम ही तो नहीं हो और मैंने तुम्हारा पता पूछ लिया और यहाँ चला आया। शायद हमारी दोस्ती ही तुम्हें मुझे यहाँ तक खींच लाई। विनोद ने हंसते हुए कहा। चैम्बर में बैठे दोनों दोस्त बातें और यादों में इतने खो गए कि उन्हें समय का पता ही नहीं रहा। कहते हैं कि बिना झंझावातों के जीवन का कोई अस्तित्व नहीं। इन झंझावातों में सभी को गुजरना पड़ता है। गुजरते तो सभी हैं लेकिन अपने अपने अंदाज में। जीवन का क्या, इन झंझावातों से सभी को झकझोरती आगे निकल जाती है और कभी पीछे मुड़कर नहीं देखती कि जिसे उसने झकझोरा है वह सांसें ले रहा है या उसके उसने दम तोड़ दिया। विनोद और प्रेम की बात बचपन की बेमिसाल दोस्ती अब तक कायम रही। दोनों ने बचपन में ही डॉक्टर बनने का सपना पाल रखा था। दोनों का खेल ही डॉक्टर डॉक्टर होता था। पेशेंट बनने को कोई तैयार नहीं होता था। दिन पर दिन यह सपना मजबूत होता चला गया। पापा मुझे मेडिकल कोचिंग के लिए बाहर भेज रहे थे। उस दिन विनोद ने बड़े ही उदास मन से यह खबर प्रेम को सुनाया था। यह सुनकर प्रेम ने भी अपने पिता से विनोद के साथ जाने की जिद की थी, लेकिन प्रेम के पिता ने इनकार कर दिया था। विनोद चला तो गया, लेकिन मन का एक कोना प्रेम के लिए सूना सा रह हो गया। समय चलता कहाँ है, वह तो दौड़ता है, लेकिन मानव इसे कहाँ समझ पाता है। जिसे जहाँ छोड़ता है उसे लगता है कि लौट कर आएगा तो उसे वह वहीं खड़ा मिलेगा। विनोद ने भी प्रेम के लिए कुछ ऐसा ही सोचकर अपने लिए को बहला लिया था। प्रेम और मेरी दोस्ती जीवन भर कायम रहेगी। प्रेम तो मेरे शहर में ही रहता है। जब भी जाऊंगा उससे तो मिलूंगा ही। विनोद ने पिता की विनोद के पिता की सरकारी विभाग में उच्च पद पर कार्यरत थे। चार बहनों में विनोद बड़ा और अकेला भाई था, लेकिन प्रेम के पिता एक प्राइवेट कंपनी में कार्यरत थे। प्रेम भी भी प्रेम की भी दो बहनें और एक भाई था। प्रेम भी अपने भाई बहनों से सबसे बड़ा था। उसके पिता की आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी। किसी तरह खींचतान कर गृहस्थी चल रही थी, लेकिन बच्चों की पढ़ाई में खर्च में उन्हें उन्होंने कभी कोई कमी नहीं होने दी। जब प्रेम ने उससे बाहर जाने की बात कही तो तब उन्होंने यही कहा था, मैं तुम्हें कोचिंग के पैसे दूँगा, लेकिन इसी शहर में रहकर करो। बहुत सारे अच्छे कोचिंग सेंटर यहाँ पे भी है। बाहर जाने पर खर्चा दोगुना हो जाएगा बेटा। तब चिट्ठियाँ का ज़माना था। चिट्ठियों के द्वारा दोनों दोस्त में संपर्क बना रहा, लेकिन अचानक प्रेम की चिट्ठी आनी बंद हो गई। बाद में विनोद ने जब अपने पिता से मालूम किया तो पता चला कि पूरा परिवार शहर छोड़कर कहीं चला गया। वे लोग कहाँ गए यह भी नहीं पता चला। नदी के प्रचंड प्रभाव में अचानक कोई बाँध बना दे, ऐसी ही एक दिन विनोद ने महसूस किया था। विनोद ने जिस दिन मेडिकल में दाखिला लिया था, शायद नियति को उस दिन हँसी आई होगी। पहला साल ही था, अचानक ज़िंदगी ने उसे दोराहे पर लाकर खड़ा कर दिया। पिता की अचानक मृत्यु और पूरा परिवार का ज़िम्मेदारी उसके कंधे पर आ जाना, छोटी बहन की घर गृहस्थी, उनकी पढ़ाई लिखाई और विनोद के मेडिकल का खर्चा पिता के पेंशन से नहीं हो पा रहा था। किसी तरह विनोद इसे खींचतान कर आगे बढ़ रहा था, लेकिन नियति को यह भी मंजूर नहीं था। उसकी माँ बीमार रहने लगी थी। पेंशन का एक बड़ा हिस्सा माँ की बीमारी में चला जाता था। परिवार की स्थिति बिगड़ती चली गई। पिता की मृत्यु के बाद सरकारी क्वार्टर चले गए चले जाने के से उन्हें किराए पर मकान लेना पड़ा। विनोद के लिए यह सब असहनीय होता जा रहा था और एक दिन एक रात माँ की बीमारी का इलाज, बहनों की पढ़ाई लिखाई, उसका स्वयं का मेडिकल का खर्चा, मकान का किराया और भविष्य में बहनों की शादी, यह सोचकर विनोद काँप उठा। दूसरे दिन उसने घोषणा की कि वह मेडिकल की पढ़ाई छोड़ रहा है। विनोद ने फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा। पिता का नौकरी में रहते देहांत हुआ था, इस कारण उसने इस उनके विभाग में ही नौकरी के लिए अप्लाई किया था। विनोद ने बीए करके बाद ही कोचिंग ज्वाइन किया था, इसलिए उसके पास सिर्फ़ बीए की ही डिग्री थी। इस कारण उस उसे अपने पिता के विभाग में डिग्री के अभाव के कारण बहुत छोटी सी नौकरी मिली। विनोद ने अपने करियर को परिवार में झोंक दिया। विनोद और प्रेम आमने सामने बैठे थे। विनोद की कहानी सुनकर प्रेम बिल्कुल चुप हो गया। विनोद ने चुप्पी तोड़ी, प्रेम, तुमने इस मुकाम पर पहुंचकर जीवन का जंग जीत लिया। प्रेम थोड़ा मुस्कुराया, फिर पूछा, और तुम्हारी शादी? माँ की जिद के सामने मैं विवश हो गया, विवाह करना पड़ा। मैं उन्हें दुखी नहीं देख सकता था। पत्नी भी छोटी सी नौकरी करती है, दोनों मिलकर गृहस्थी की गाड़ी की खींच गाड़ी को खींच लेते हैं, कोई समस्या नहीं है।
समय को देखते हुए मैंने अपने आकाश को छोटा कर लिया। कहकर विनोद ने एक लंबी सांस ली। फिर अचानक जैसे उसे कुछ याद आया और उसने चौंकते हुए प्रेम से पूछा, अरे तुमने तो अपने बारे में कुछ भी नहीं बताया और मुझसे लगातार सवाल करते जा रहे हो। अपना सुनाओ, तुम कैसे इस मुकाम पर पहुँचे? विवाह किया या नहीं? माता पिता, भाई और बहनें सभी कैसे हैं? सालों पहले तुम लोग शहर छोड़कर चले गए, उसके बाद कोई संपर्क ही नहीं हो पाया। मुझे तुमसे शिकायत है प्रेम, मैं तुम लोगों के बारे में नहीं जानना चाहता था, लेकिन तुम तो मेरे बारे में जानते थे कि मैं कहाँ हूँ। तुमने मुझसे भी संपर्क तोड़ लिया। प्रेम की आंखें शून्य को निहारती रही निहार रही थी। अचानक गंभीर आवाज में उसने फिर पूछा, विनोद, तुम्हें जीवन कैसा लगता है? क्या मन में संतोष है? रात को नींद आती है? विनोद चौंक पड़ा, किंतु स्वयं को संयम करते हुए उसने कहा, प्रेम, मेरे मन में आज भी एक टीस रहती है। यदि कुछ साल मुझे परिवार से छुटकारा मिलता तो पारिवारिक जिम्मेदारियां न मिली होती तो शायद मेरा आकाश भी बड़ा होता, मेरा सपना पूरा हो जाता। लेकिन मन में एक संतोष जरूर है कि मेरे अपने परिवार को बिखरने नहीं दिया। मेरा परिवार सड़क पर नहीं आया। आज मेरी सारी बहनें सुखी और संपन्न है। माँ का स्वास्थ्य अब ठीक रहता है। जहाँ तक नींद का सवाल है, इतना थक जाता हूँ कि कुछ सोचने का वक्त ही नहीं मिलता। यकायक विनोद यह कहकर चुप हो गया और उसने गुस्सा करते हुए कहा, प्रेम, अपने बारे में भी कुछ बताओगे या सिर्फ मुझसे ही सवाल करते रहोगे? प्रेम ने सूनी आंखों से विनोद को निहारते हुए कहा, क्या बताऊं विनोद, मैं स्वार्थी बनकर अपने परिवार से छुटकारा ले लिया। मैं मन के भीतर तूफान चलता है, भीतर बहुत अशांति है। अब तक अविवाहित हो और मुझे परिवार के बारे में सोचकर नींद नहीं आती है। मैंने अपने परिवार से तो छुटकारा पा लिया, किंतु मन की पीड़ा से छुटकारा नहीं पा रहा हूँ। और उसके बाद प्रेम ने जो अपनी आप बीती सुनाई तो विनोद भौचक्का रह गया। अपने शहर में ही कोचिंग करने के बाद प्रेमी को प्रेम को मेडिकल में सफलता नहीं मिली तो उसके जिद पकड़ लिया कि दूसरे शहर में कोचिंग करने के लिए। उसकी जिद के सामने पिता झुक गए। उन्होंने अपनी पुरानी नौकरी छोड़कर दूसरी नौकरी के लिए अप्लाई किया जो दूसरे शहर में था। थोड़ा सा ज़्यादा पैसा मिलता था, किंतु काम उसकी क्षमता से ज़्यादा था। पूरे परिवार को लेकर वह दूसरे शहर में चले गए, लेकिन समस्या का समाधान नहीं हो पाया क्योंकि इतने पैसे में भी उनकी गृहस्थी नहीं चल पा रही थी। इसी कारण से उन्होंने बहुत सारा कर्ज ले लिया। उसके बाद प्रेम का मेडिकल में सफलता मिलना और फिर पाँच साल की पढ़ाई ने पिता के उस कर्ज का बोझ डाल दिया ऊपर कर्ज का बोझ डाल दिया। परिवार चलाना और कर्ज चुकाना, यह दोनों उनकी छोटी सी कमाई से नहीं हो पाया।
इसके कारण बाकी तीनों बहनों की पढ़ाई बाधित होने लगी। मानसिक तनाव और अत्यधिक काम के कारण प्रेम के पिता बीमार रहने लगे। उनकी कार्य क्षमता क्षीण होने लगी। कर्ज इतना बढ़ गया कि बाकी बच्चों की पढ़ाई रुक गई, लेकिन प्रेम ने परिवार की सुध नहीं ली। अंत में माँ, भाई और बहनें पिता की मदद के लिए छोटे छोटे का, काम करने लगे, करके पैसे कमाने लगे। इस आस में कि प्रेम डॉक्टर बन जाएगा तो परिवार की समस्या ठीक हो जाएगी, किंतु समय बहुत निकल गया। जब तक प्रेम डॉक्टर बना माता पिता ने दुनिया छोड़ दिया। मानसिक तनाव के कारण माता पिता का बीमार पड़ना और पैसों के अभाव के कारण समय पर उनका इलाज न हो पाना उनकी मौत का कारण बना। छोटे भाई ने माता पिता का उत्तरदायित्व संभाला। उसने अपनी छोटी सी नौकरी से जीवन आगे को बढ़ाया। बहनों की पढ़ाई लिखाई तो नहीं हो पाई, किंतु छोटे परिवारों में उनका विवाह कर दिया। न बहनें न भाई, कोई भी आज सुखी संपन्न नहीं है। प्रेम के स्वार्थीपन से उनके भाई बहनों ने उस उससे संपर्क तोड़ दिया था। विनोद और प्रेम आज फिर से आमने सामने बैठे थे। लंबे समय तक चुप रहने के बाद विनोद ने, ने बोलना शुरू किया, प्रेम, मैं नहीं जानता कि हमारे सपने गलत थे या फिर यह नियति का खेल था। नियति के सामने हम सब बौने हैं। हमारी चाहते हुए कुछ होती है, लेकिन भाग्य हमें कहीं और ले जाता है। मैं भी परिवार से कुछ साल के लिए छुटकारा चाहता था और तुम भी। हम छुटकारा अपने सपनों को पूरा करने के लिए चाहते थे।
लेकिन मुझे ज़िंदगी के इस मोड़ पर आकर यह लगता है कि हमारे सपने इतने बड़े न हो जाए कि हम अपने आस-पास के लोगों को कुचल डालें। सपने ज़रूर देखने चाहिए, उसके लिए प्रचंड संघर्ष भी होने चाहिए, किंतु आस-पास की ज़िंदगी को मौत में न बदलते हुए। कहते हुए विनोद थोड़ी देर के लिए चुप हो गया। प्रेम की आंखों में आंसू थे। विनोद ने फिर कहा, मेरे मन में आज भी एक तकलीफ, एक टीस ज़रूर है कि मैं डॉक्टर नहीं बन सका, लेकिन मैं ग्लानि और पीड़ा में नहीं जी रहा हूँ। जब अपनी बहनों के मुख पर मैं हंसी देखता हूँ तो अपने को हारा हुआ महसूस नहीं करता। मन में एक संतोष है कि मैंने अपना जीवन अपने परिवार को दिया। हाँ प्रेम, तुम स्वार्थी बन गए थे। तुम अपने भाई बहनों का बचपन तो नहीं लौटा सकते, न ही अपने माता पिता को लौटा सकते हो। इतना ज़रूर कर सकते हो कि जो जिद तुमने मेडिकल की पढ़ाई के लिए की थी, उसी जिद को फिर से अपनाकर अपने भाई बहनों के भाई बहनों से संपर्क करने करके उसके जीवन में खुशियाँ ला सकते हो तो ले आओ।